आज फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। यह Electrician theory का फ़ोर्थ क्लास है। इस क्लास में हम लोग 20 टॉप क्वेश्चन का सोल्यूशन करेंगे। आइए क्लास को स्टार्ट करते हैं। और ये रहा इस क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन। डीसी Generator में स्प्लिट रिंग का क्या कार्य है? आइए ऑप्शन चेक करते हैं। निरंतर वोल्टेज बनाए रखें, धारा को एक दिशा में एकत्र करें, ब्रश पर वोल्टेज ड्रॉप कम करें और रेटेड गति की तुलना में टर्मिनल वोल्टेज बढ़ाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी, धारा को एक दिशा में एकत्र करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Generator में ब्रश बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? स्टील और ग्रेफाइट, कार्बन और ग्रेफाइट, ढलवा लोहा और ग्रेफाइट, एल्युमिनियम और ग्रेफाइट। तो आप लोग याद रख लीजिए कि इसे कार्बन स्टील और ग्रेफाइट से बनाते हैं। ब्रश को हमेशा कार्बन स्टील और ग्रेफाइट से बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्यों डीसी Generator अपने अवशिष्ट चुंबकत्व को खो देता है? जब किसी भी मशीन या किसी भी मोटर को जब उसकी दिशा से विपरीत दिशा में चलाएंगे तो उसमें कुछ न कुछ नुकसान होगा। जैसे डीसी Generator है, इसके दिशा को विपरीत दिशा में कर देंगे, जिस दिशा में चलता है, मान लीजिए इस दिशा में चल रहा है, इसे इस दिशा में कर दिए तो इसकी रोटेशन की दिशा बदल जाएगी, तो इसलिए इसमें कुछ न कुछ नुकसान होगा। आइए ऑप्शन चेक करते हैं। भार में भारी शॉर्ट सर्किट, बिना लोड लगातार चल रहा है, बिना रुके लगातार चलाना, रोटेशन की दिशा में अक्सर बदलती है, रोटेशन की दिशा अक्सर बदलती है। जब घूमने की दिशा ऐसे की बदल देंगे तो इसमें अवशिष्ट चुंबकत्व खो देता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक Generator में योक और ध्रुव के माध्यम से चुंबकीय सर्किट कैसे पूरा होता है? क्षेत्र कुंडली, आर्मेचर कोर, पटलित कोर और आर्मेचर में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा B, armature core. Next question की तरफ बढ़ते हैं। डीसी शंट Generator में लोड बढ़ने पर टर्मिनल वोल्टेज कम क्यों हो जाता है? आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव के कारण, आर्मेचर प्रतिरोध में वृद्धि के कारण, ब्रश वोल्टेज की वजह से गिरावट कम हो जाती है, शंट फील्ड प्रतिरोध में वृद्धि के कारण। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ए, आर्मेचर प्रतिक्रिया प्रभाव के कारण।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लंबी दूरी की वितरण लाइनों के लिए किस प्रकार के डीसी Generator का उपयोग किया जाता है? शंट Generator, श्रेणी Generator, विभेदक यौगिक Generator, संचय यौगिक Generator. लंबी दूरी की लाइनों के लिए हमेशा कम्युलेटिव कंपाउंड Generator का उपयोग किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डीसी Generator में इंसुलेशन प्रतिरोध को बेहतर बनाने के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? ब्रश को बार बार बदलना, समय समय पर मशीन को गर्म करना, नियमित रूप से कम्यूटेटर सेगमेंट्स की सफाई करना, रख रखाव के दौरान मशीन को गर्म हवा देना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी, रख रखाव के दौरान मशीन को गर्म हवा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अवशिष्ट चुंबकत्व के अभाव में किस प्रकार डीसी Generator काम करता है? शंट Generator, श्रेणी Generator, यौगिक Generator, अलग से उत्तेजित Generator. जब अवशिष्ट चुंबकत्व का अभाव होगा तो इसे अलग से कुछ, उस अभाव को पूरा करने के लिए कुछ चाहिए, तो इस अभाव को पूरा करने के लिए हम लोग अलग से उत्तेजित Generator लगाते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आर्क वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के डीसी Generator का उपयोग किया जाता है? शंट Generator, श्रेणी Generator, विभेदक यौगिक Generator, संचय यौगिक Generator. तो आप लोग ध्यान से इस बात को गौर से सुन लीजिए कि आर्क वेल्डिंग के लिए हमेशा डिफरेंशियल कंपाउंड Generator का उपयोग किया जाता है। Differential compound generator. इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी, विभेदक यौगिक Generator. नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डीसी Generator में तरंग वाइंडिंग की विशेषता क्या है? डीसी Generator में दो वाइंडिंग होती है, एक वेव वाइंडिंग, एक लैप वाइंडिंग। वेव वाइंडिंग को ही तरंग वाइंडिंग कहते हैं। जब वेव वाइंडिंग होगा तो उसमें जो है वोल्टेज का मान, वोल्टेज का मान उच्च होगा और करंट का मान कम होगा। यही जब लैप वाइंडिंग होगा तो इसमें करंट का मान उच्च होगा और वोल्टेज का मान कम होगा। आइए ऑप्शन चेक करते हैं। कम धारा कम वोल्टेज, उच्च धारा कम वोल्टेज, कम धारा उच्च वोल्टेज, उच्च धारा उच्च वोल्टेज। देखिए हमने पहले ही बताया है कि जब तरंग वाइंडिंग होगा तो कम धारा होगी और उच्च वोल्टेज होगी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी, कम धारा उच्च वोल्टेज। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
डीसी Generator में कम्यूटेटर संयोजन में प्रयुक्त प्रतिरोध तार का उद्देश्य क्या है? आप लोग जो ये देख रहे हैं, ये डीसी Generator का इसमें जो प्रतिरोध प्रयुक्त हुआ है, इसका कार्य क्या है? नियत वोल्टेज बनाए रखे, शून्य स्थैतिक रूप से प्रेरित ईएमएफ, स्थैतिक रूप से प्रेरित ईएमएफ, धारा दिशा की आसानी से पलटना। इस प्रतिरोध के कारण जो धारा की दिशा होती है वो आसानी से पलट जाती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डीसी Generator में ठोस पोल शू का उद्देश्य क्या है? आइए ऑप्शन चेक करते हैं। तांबे के नुकसान को कम करने के लिए, अवशिष्ट चुंबकत्व को बढ़ाने के लिए, अवशिष्ट चुंबकत्व को कम करने के लिए, चुंबकीय पथ में रिलक्टेंस को कम करने के लिए। ठोस पोल शू का उद्देश्य यानी ठोस पोल शू का उपयोग चुंबकीय पथ के रिलक्टेंस को कम करने के लिए किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बड़ी क्षमता के डीसी Generator योक बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? ढलवा लोहा, नर्म लोहा, एल्युमिनियम, रोल्ड स्टील। बड़ी मशीन जो है डीसी Generator का योक हमेशा रोल्ड स्टील का बनाया जाता है, रोल्ड स्टील। और इसका जो पोल कोर होता है वो कास्ट स्टील का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डीसी Generator में स्प्लिट रिंग का क्या कार्य है? लगातार आउटपुट की आपूर्ति, एक दिशा में आउटपुट बनाता है, विपरीत दिशा में आउटपुट करता है, प्रत्यावर्ती कंडक्टर से आउटपुट एकत्र करता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी, एक दिशा में आउटपुट बनाता है। डीसी Generator में किस प्रकार का वोल्टेज गतिशील रूप से प्रेरित होता है? पल्सेटिंग वोल्टेज, दोलनशील वोल्टेज, प्रत्यावर्ती वोल्टेज, प्रत्यक्ष धारा वोल्टेज। जो प्रत्यक्ष धारा वोल्टेज है वह डीसी Generator में वोल्टेज गतिशील रूप से प्रेरित होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
यक्स के रूप में चिन्हित स्लॉट का उद्देश्य क्या है? जो आप लोग यह देख रहे हैं स्लॉट, इसका उद्देश्य कीवे को ठीक करना है। आइए ऑप्शन चेक करते हैं। कुंजी तरीका ठीक करने के लिए, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, कुंजी तरीका ठीक करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डीसी Generator में फील्ड कॉइल का उद्देश्य क्या है? एयर गैप में फ्लक्स को बढ़ाने के लिए, मैग्नेटाइज करंट को कम करने के लिए, कुंडली फ्लक्स का निर्माण करने के, के लिए ध्रुवों को चुंबकित करना, चुंबकीय पथ के रिलक्टेंस को बढ़ाने के लिए। देखिए डीसी Generator में फील्ड कॉइल का उद्देश्य कुंडली फ्लक्स का निर्माण करने के लिए ध्रुवों को चुंबकित करना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बड़े डीसी Generator मशीन के पोल कोर बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? जो बड़े मशीन होंगे, बड़े डीसी Generator होंगे, उनके पोल कोर को बनाने के लिए हमेशा कास्ट स्टील का प्रयोग किया जाता है। पहले ही हमने एक बार बताया था कास्ट स्टील। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा C, cast steel. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्यों पोल कोर स्टॉपिंग डीसी Generator में पटलित किए जाते हैं? घर्षण हानि को कम करने के लिए, विंडेज लॉस को कम करें, हिस्टेरिसिस हानि को कम करें, भंवर धारा हानि को कम करें। तो जो आप लोग ये देख रहे हैं pole core starting pole core, जो इसे पटलित किया जाता है भंवर धारा हानि को कम करने के लिए पटलित किया जाता है, और वार्निश किया जाता है हिस्टेरिसिस हानि को कम करने के लिए। आप लोग ध्यान से गौर से इस बात को केयर कीजिए। पटलित किया जाता है हिस्टेरिसिस हानि को कम, नहीं सॉरी, पटलित किया जाता है भंवर धारा हानि को कम करने के लिए, और वार्निश किया जाता है हिस्टेरिसिस हानि को कम करने के लिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डी, भंवर धारा हानि को कम करने के लिए। इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया के लिए किस प्रकार के डीसी Generator का उपयोग किया जाता है? शंट Generator, श्रेणी Generator, विभेदक यौगिक Generator, संचय यौगिक Generator. तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया के लिए शंट Generator का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोप्लेटिंग प्रक्रिया के लिए शंट Generator का प्रयोग किया जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
डीसी Generator में कंपनसेटिंग वाइंडिंग का उद्देश्य क्या होता है? कठोर कम्यूटेशन कम करता है, नियत आउटपुट वोल्टेज बनाए रखे, विचुंबकीकरण प्रभाव को बेअसर करे, क्षेत्र कुंडली की उत्तेजना धारा को घटाए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी, विचुंबकीय प्रभाव को बेअसर करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सी, विचुंबकीय प्रभाव को बेअसर करें। दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी प्रकार से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।